सो फ्रेंड शुरू करते हैं आज की स्टोरी। काफ़ी समय पहले अनाज के खेतों के पास एक बगीचे में एक चींटी और एक टिड्डा रहता था। इसे इंग्लिश में बोलेंगे A long time ago, an ant and a grasshopper lived in a garden close to some grain fields. तो यहाँ पे कहा जा रहा है कि a long time ago यानी काफ़ी समय पहले an ant and a grasshopper एक चींटी और एक टिड्डा लिव्ड इन अ गार्डन एक गार्डन में यानी एक बगीचे में रहते थे close to some grain fields यानी कि अनाज के खेतों के पास। टिड्डा हमेशा अपना समय बगीचे में गाने और नाचने में बिताता था। The grasshopper always spend his time singing and dancing in the garden. The grasshopper always spend his time singing and dancing in the garden यानी टिड्डा हमेशा अपना समय बगीचे में गाने और नाचने में बिताता था। The grasshopper always spend his time singing and dancing in the garden. उसकी दोस्त छोटी चींटी हमेशा काम में व्यस्त रहती थी। इस इंग्लिश में बोलेंगे his friend the little ant. तो ध्यान रखना इसे आंट नहीं पढ़ा जाता, इसे एंट पढ़ा जाता है। हिज फ्रेंड यानी उसकी दोस्त द लिटिल एंट छोटी चींटी वॉज ऑलवेज बिजी वर्किंग हमेशा काम में व्यस्त रहती थी। His friend the little ant was always busy working उसकी दोस्त छोटी चींटी हमेशा काम में व्यस्त रहती थी। बहुत तेज़ गर्मी में भी चींटी पास के खेतों से अनाज को अपनी पीठ पर लाद कर अपने घर में सुरक्षित रखती थी। तो यहाँ पर कहा जा रहा है कि even at the peak of summer यानी कि बहुत तेज़ गर्मी में भी even at the peak of summer the ant carried food grains from the nearby fields on her back and stored them safely in her home. तो कहा जा रहा है कि बहुत तेज़ गर्मी में भी चींटी पास के खेतों से अनाज को अपनी पीठ पर लाद कर अपने घर में सुरक्षित रखती थी। Even at the peak of summer the ant carried food grains from the nearby fields on her back and stored them safely in her home. टिड्डा हमेशा मेहनती चींटी का मजाक उड़ाता था। The grasshopper always made fun of the hard working ant. The grasshopper always made fun of the hard working ant यानी टिड्डा हमेशा मेहनती चींटी का मजाक उड़ाता था। The grasshopper always made fun of the hard working ant. वो अक्सर उसे सारा काम छोड़कर उसके साथ गाने और नाचने में शामिल होने के लिए कहता था। He often asked her to leave all that work and join him in singing and dancing. तो यहाँ पर कहा जा रहा है कि वो अक्सर उसे सारा काम छोड़कर उसके साथ गाने और नाचने में शामिल होने के लिए कहता था। He often asked her to leave all that work and join him in singing and dancing.
आ जाओ मेरे दोस्त, इस तपती धूप में पसीना बहाने की क्या ज़रूरत है। Come on my friend, what is the need to sweat it out in this hot summer sun. Come on my friend, आ जाओ मेरे दोस्त, what is the need to sweat it out in this hot summer. इस तपती धूप में पसीना बहाने की क्या ज़रूरत है। तो चींटी ने जवाब में कहा, मैं सर्दियों की तैयारी कर रही हूँ। I am preparing for the winters, the ant replied. I am preparing for the winters, the ant replied, यानी मैं सर्दियों की तैयारी कर रही हूँ, चींटी ने रिप्लाई किया, यानी जवाब में कहा। चींटी ने टिड्डे को ज्वाइन करने से इनकार कर दिया और इसके बजाय अनाज इकट्ठा करना जारी रखा। The ant refused to join the grasshopper and continued gathering grains instead. यहाँ पे कहा जा रहा है कि the ant refused to join the grasshopper, चींटी ने टिड्डे को ज्वाइन करने से इनकार कर दिया and continued gathering grains instead, और इसके बजाय अनाज इकट्ठा करना जारी रखा। टिड्डा उस पर हंसता और कहता, जिंदगी भर के लिए बहुत खाना है। The grasshopper laughed at her and told her there is enough food for a lifetime. The grasshopper laughed at her and told her there is enough food for a lifetime. यानी टिड्डा उस पर हंसता और कहता कि ज़िंदगी भर के लिए बहुत खाना है। हालांकि चींटी ने पूरी गर्मियों में काम करना बंद नहीं किया। The ant however never stopped working throughout the summer. The ant however never stopped working throughout the summer. हालांकि चींटी ने पूरी गर्मियों में काम करना कभी बंद नहीं किया। पूरी गर्मी, इसके लिए हम बोलेंगे throughout the summer. The ant, चींटी ने, हाउएवर हालांकि, नेवर स्टॉप्ड वर्किंग कभी काम करना बंद नहीं किया, थ्रू आउट द समर पूरी गर्मी। और टिड्डा बगीचे के पेड़ों की छाया में बैठकर खुशी से गाता रहा। And the grasshopper continued to sit in the shade of the garden trees and sing happily. And the grasshopper continued to sit in the shade of garden trees and sing happily. और टिड्डा बगीचे के पेड़ों की छाया में बैठकर खुशी से गाता रहा। गर्मी धीरे धीरे समाप्त हो गई, लेकिन इसका टिड्डे पर कोई प्रभाव नहीं पड़ा। Summer gradually came to end, but that did not affect the grasshopper. गर्मी धीरे धीरे समाप्त हो गई, summer gradually came to end, लेकिन इसका टिड्डे पर कोई प्रभाव नहीं पड़ा, but that did not affect the grasshopper. अब जब सर्दी आ गई थी, टिड्डे को कोई खाना नहीं मिला और उसे जल्दी बहुत भूख लगने लगी। Now that winter had arrived, the grasshopper couldn't find any food and soon he became very hungry. अब जब सर्दी आ गई थी, now that winter had arrived, The grasshopper couldn't find any food. टिड्डे को कोई भोजन नहीं मिला, कोई खाना नहीं मिला और उसे जल्दी बहुत भूख लगने लगी। And soon he became very hungry. उसे जल्द ही उस मेहनती चींटी की याद आ गई जिसका उसने गर्मियों के दौरान मजाक उड़ाया था। But he soon remembered the hard working ant whom he had made fun of during the summer. But he soon remembered the hard working ant, लेकिन उसे जल्दी उस मेहनती चींटी की याद आ गई, whom he had made fun of during the summer, जिसका उसने गर्मी के दौरान मजाक उड़ाया था। और फिर टिड्डा चींटी के घोंसले के पास गया और खाना मांगा। And then the grasshopper went to the ant's nest and asked for food. और फिर टिड्डा चींटी के घोंसले के पास गया और खाना मांगा। And then the grasshopper went to the ant's nest and asked for food. चींटी जो अभी भी भोजन को साफ और सूखा रखने में व्यस्त थी ने कहा। The ant who was still busy keeping the food clean and dry said. The ant who was still busy keeping the food clean and dry said, यानी चींटी जो अभी भी भोजन को साफ और सूखा रखने में व्यस्त थी ने कहा, मैंने सर्दियों की ठंड के लिए भोजन बचाने के लिए कड़ी मेहनत की। तो यहाँ पर कड़ी मेहनत के लिए यूज हुआ है टोइल्ड का। टोइल्ड का मतलब होता है कड़ी मेहनत। आई टोइल्ड यानी मैंने कड़ी मेहनत की to save food for the winter freeze. मैंने सर्दियों की ठंड के लिए भोजन बचाने के लिए कड़ी मेहनत की। I toiled to save food from the winter freeze. जबकि तुमने गर्मी को आराम से खेलते हुए बिताया। तो फ्रेंड्स आराम से यानी कि आराम से यानी कि मज़े में, इसके लिए यूज़ करेंगे ईज का, इन ईज। तो ये सेंटेंस बनेगा while you spend the summer playing in ease, जबकि तुमने गर्मी को आराम से खेलते हुए बिताया। While you spend the summer playing in ease, जबकि तुमने गर्मी को आराम से खेलते हुए बिताया। क्या तुम्हें याद है कि मैंने भीषण गर्मी में कितनी मेहनत की थी? चींटी ने टिड्डे से पूछा। Do you remember how hard I worked during the hot summers? The ant asked the grasshopper. क्या तुम्हें याद है? Do you remember how hard I worked, मैंने कितनी मेहनत की थी ड्यूरिंग द हॉट समर्स, गर्मियों के दौरान। चींटी ने टिड्डे से पूछा। The ant asked the grasshopper. मैंने ठंड के मौसम में खुद को भोजन उपलब्ध कराने के लिए ऐसा किया था। I did that to provide myself with food during the cold season. I did that to provide myself with food during the cold season, यानी मैंने ठंड के मौसम में खुद को भोजन उपलब्ध कराने के लिए ऐसा किया था। मैंने तुमसे भी ऐसा करने को कहा था। I had asked you too to do the same. I had asked you too to do the same, यानी मैंने तुमसे भी ऐसा करने को कहा था। I had asked you too to do the same. तुमने मेरी बात को नज़रअंदाज किया और इसके बजाय मुझ पर हंसे। कह रही है कि you ignored my words and laughed at me instead.
You ignored my words and laughed at me instead, यानी तुमने मेरी बात को नज़रअंदाज किया और बजाय मुझ पर हंसे। माफ़ करना, लेकिन मेरे पास केवल अपने ही लिए पर्याप्त अनाज है। I am sorry but I have enough grains only for myself. I am sorry but I have enough grains only for myself. माफ़ करना, लेकिन मेरे पास केवल अपने लिए ही पर्याप्त अनाज है। टिड्डे को तब एहसास हुआ कि उसे अपने समय को बगीचे में गाने में बर्बाद करने की बजाय बेहतर तरीके से इस्तेमाल करना चाहिए था। The grasshopper then realized that he should have utilized his time better instead of wasting it on singing in the garden. कहा जा रहा है कि टिड्डे को तब एहसास हुआ। The grasshopper then realized that he should have utilized his time better instead of wasting it on singing in the garden, कि उसे अपने समय को बगीचे में गाने में बर्बाद करने के बजाय बेहतर तरीके से इस्तेमाल करना चाहिए था।